Hello everyone, my name is DEEVANSHU Saxena और इस वीडियो में बात करने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, that is alkenes. हमने पहले डिस्कस किया था ALKENES, अब बात करेंगे ALKENES की। ठीक है, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं introduction और sp2 hybridisation of alkenes. ठीक है, दो टॉपिक होंगे, धीरे धीरे करके आगे वीडियोस में हम नेक्स्ट टॉपिक भी कवर करेंगे। तो इस वीडियो के लिए सिर्फ introduction और sp2 hybridisation of alkenes कि कैसे कैसे उसका hybridisation होता है और introduction क्या है एल्कीन का। ओके, तो हम बात करने वाले हैं introduction ऑफ ALKENES कि ALKENES है क्या। ठीक है, ALKENES क्या है, एक कार्बन कंपाउंड की चेन होती है, ओपन चेन होती है जिसमें कि डबल बॉन्ड्स होते हैं, डबल बॉन्ड्स। ठीक है, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड्स होते हैं और उन डबल बॉन्ड्स की वजह से इनको बोला जाता है unsaturated hydrocarbons. Unsaturated hydrocarbons means unsaturated, जहां भी अगर आपको डबल या ट्रिपल बॉन्ड दिखे it means वो जो चेन है वो अनसैचुरेटेड है, अगर सिंगल बॉन्ड दिखे तो सैचुरेटेड है। ठीक, next point, general formula of alkenes are CnH2n। हमारा ALKENES में फॉर्मूला होता था CnH2n + 2। अब ALKENES की बात करें तो है वो CnH2n, that is CnH2n for general formula of alkenes, where n क्या है, n क्या है, कोई भी नंबर है 2 3 4, 2 से स्टार्ट होगा, 1 से नहीं। ठीक है, 1 से कभी भी एल्कीन चेन स्टार्ट नहीं होती। अगर 1 करेंगे तो C1 और H3, C2, CH2, तो CH2 कोई एल्कीन चेन नहीं हुआ। एल्कीन चेन तब होगा जब किसी दो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा। ठीक है, एक कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड तो हो ही नहीं सकता, तो दो मिनिमम दो नंबर ऑफ कार्बन चेन से हमारी एक एल्कीन चेन बनेगी। Next point, also known as olefins, इनका हम कॉमन नेम कह सकते हैं या फिर ऑल्सो कॉल्ड एज नेम कह सकते हैं, that is olefins. ठीक, और ये मोर रिएक्टिव होते हैं किससे, एल्केन से। अब कैसे होंगे, क्योंकि जो CnH2n यानी कि जो डबल बॉन्ड है, ये जो डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन किसी भी एल्कीन चेन में, वो जाके रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना लेता है। अगर मान लीजिए इसका जो ये लिटिक है, ये जो कार्बन है, कार्बन कार्बन जो चेन है डबल बॉन्ड की, वो अगर ब्रेक डाउन हो जाए तो किसी पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, किसी पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, तो वो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज सब्स्टिट्यूट होते रहेंगे, डीलोकलाइज्ड होते रहेंगे, उसको हम रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बोलते हैं। तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर जितने ज़्यादा होंगे उतनी ज़्यादा वो चेन रिएक्टिव होगी। ओके, तो ये था हमारा introduction ऑफ ALKENES. अब हम बात करेंगे sp2 hybridisation of alkenes. sp2 hybridisation of alkenes, sp2 hybridization Of alkenes. Alkane में क्या होता था? एल्केन में sp3 था, alkenes में sp2 है। ठीक, कैसे है एक्सप्लेन करके बताते हैं। तो सबसे पहला इसका मेंबर कौन सा होगा? CnH2n है। अगर CnH2n है और 2 से स्टार्ट होनी है तो C2H4 means meth और एथ, कार्बन दो है तो एथ, और एल्कीन चेन है तो एथीन, यानी कि इथीन, इथीन। ठीक, इसका हम लेकर के अगर hybridisation करें तो कार्बन का वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 होता है, 6। ठीक, अगर इसकी बात करें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तो हम वो होगा 1s2, 2s2 और 2p2। Where अगर 2p की बात करें, 2p को अगर हम 2px1 और 2py1 और 2pz0, यही था, है ना। अगर अब हम बात करें इसकी ग्राउंड लेवल पे एनर्जी क्या होती है, अगर हम इसका पूरा वैलेंस बैंड थ्योरी के हिसाब से, ठीक है, अगर उसको वो करें, एक्सप्लेन करें तो क्या होगा, C6 1s2 को हम हीलियम भी बोल सकते हैं, हीलियम, और 2s2, 2s का हमने ऑर्बिटल यहाँ बना दिया 2s 1 2, और इसमें 3 शेल बना दिए 1 2 3, 2pz में यहाँ पे 2px, 2py और 2pz। ठीक, तो 2px में हमारा 1 है, 1, 2py में 1 है। ठीक है, अब क्या होगा, ये जो 2s वाला, ये तो ग्राउंड लेवल पे स्टेट है हमारी, ग्राउंड लेवल पे जो एनर्जी है वो ग्राउंड लेवल पे है। अब एक्साइटेड स्टेट पे बात करें, एक्साइटेड स्टेट, ठीक है, तो हीलियम 1s2 हो गया हीलियम, ठीक है, नोबल गैस हो गई ना, तो नोबल गैस को हमने ऐसे ही कर दिया डिनोट। अब ये एक्साइटेड स्टेट में क्या होता था, 2s वाला जो इलेक्ट्रॉन था वो 2pz में आ जाता था, सेम alkenes की तरह, ठीक है, ऐसे हो जाता था 2s, 2px, 2py, 2pz, तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन आ जाता था। लेकिन इसमें तो भैया sp2 है और बन रहा है यहाँ पे sp3, ऐसे कैसे? क्योंकि 2pz जो है हमारा जो शेल, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा, hybridisation में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। 2pz नोट, इंपॉर्टेंट नोट है, 2pz will not undergo in hybridization। क्यों? अब ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो 2pz वाला हमारा शेल है वो पार्ट लेगा किसमें, पी पाई बॉन्डिंग में। पी पाई बॉन्डिंग होती है, मैं आपको स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कहाँ वो पार्ट ले रहा है। हाइब्रिडाइजेशन में पार्ट नहीं ले रहा है, पी पाई बॉन्डिंग में पार्ट ले रहा है, ठीक। तो बाकी क्या बचा हमारा, इतना हिस्सा बचा, तो S और P के दो ऑर्बिटल, तो sp2 हमारा क्या हो गया, hybridisation, ठीक। और इसका स्ट्रक्चर देखें तो sp2 का हमारा क्या होता है, ट्राइगोनल प्लेनर, ट्राइगोनल या फिर इसको हम बोल सकते हैं प्लेनर, ठीक है। ये था हमारा sp2 hybridisation. अब इसका हम स्ट्रक्चर बना के देखें, स्ट्रक्चर देखें तो स्ट्रक्चर में हमारे इथीन का स्ट्रक्चर ले रहे हैं, C2H4 है ना, इथीन है, तो दो कार्बन C C, ठीक, C C आ गए, CH4 है तो एक के पास में ऑब्वियसली बात है यहाँ पे H होगा, H होगा, यहाँ पे H है, यहाँ H है, यहाँ H है, ठीक है। अब इससे ये बॉन्ड बनाएगा, इससे ये बॉन्ड बनाएगा, इससे ये बॉन्ड बनाएगा, इससे ये बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। शेड पार्ट को हम लाइन कर देते हैं, ये आपको समझ में आया कि हाँ ये बॉन्डेड है H H से, ठीक। अब बात रही इसके बीच में, ऐसे यहाँ पे स्ट्रक्चर बनेगा ऐसा, ठीक। अब बात रही हमारी उसकी PZ orbital कहाँ गया, PZ हमारा जो है वो कहाँ गया, PZ हमारा ऐसे आएगा, छोटा सा ऐसे परपेंडिकुलर होगा एकदम, और एंगल बनाएगा यहाँ से। ये चीज़ जो है ये होगी पी पाई बॉन्डिंग, ठीक। यानी कि पाई बॉन्ड यहाँ पे आपका ऐसे होगा, ये जो है ये पाई बॉन्ड है, पाई ठीक, इसके कार्बन के इस वाले, यानी कि जो हमारा PZ वाला जो है, PZ वाला जो इलेक्ट्रॉन वो यहाँ पे आ जाएगा ऐसे, ठीक, दोनों कार्बन पे, और ऐसे यहाँ पे परपेंडिकुलर होगा तो यहाँ पे ये दोनों में क्या एंगल बनाएगा, पाई बॉन्ड का एंगल बनाएगा, ठीक, पाई बॉन्ड बनाएगा। दूसरा यहाँ पे CH से यहाँ पे कौन सा सिग्मा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो सिग्मा बॉन्ड भी यहाँ से बनेगा, एक सिग्मा बॉन्ड और एक पाई बॉन्ड, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। तो ये था हमारा स्ट्रक्चर किसका, structure of hybridisation, structure of sp2 hybridisation of alkenes, जिसको हम बोलते हैं प्लेनर या फिर ट्रायगोनल, प्लेनर या फिर ट्रायगोनल, ठीक है। और दूसरी बात, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एंगल होता है वो होता है 120 डिग्री, 120 डिग्री। तो ये था हमारा पूरा hybridization of alkenes, sp2 hybridization. So this is the video, hope you like it, hope you enjoyed and hope you understand well. Thank you so much. Do subscribe and do share as much as you can. Thank you so much.